नमस्कार दोस्तों, welcome to PK classes. दोस्तों आज मैं आपके लिए carburettor, carburettor क्या होता है, कैसे काम करता है, कितने प्रकार का होता है, ये सारी जानकारी बहुत ही आसान भाषा में आज मैं आपके लिए बताने जा रहा हूं। तो आइए दोस्तों जानते हैं carburettor क्या है। तो carburettor, carburettor की जैसे कि आप जानते हैं कि जो carburettor होता है I.C engine में यूज किया जाता है। carburettor का उपयोग कहां पे उपयोग होता है? I.C engine में। तो a carburettor is a device which, which mix air and fuel for internal combustion engine in the proper quantity for combustion. Means जो हमारे I.C engine होते हैं, I.C engine में एयर फ्यूल है जो मिक्स करता है carburettor, प्रॉपर मात्रा में, प्रॉपर अनुपात में दोनों को क्या करता है, मिक्स करता है। और मिक्स होने के बाद ये फ्यूल चार्ज के फॉर्म में हमारे सिलेंडर में सक होता है, जहां पे ये जलता है। तो मींस इसको हम क्या बोलते हैं, carburettor. एक carburettor is a device which mix air and fuel for internal combustion engine in the proper quantity for combustion. किसके लिए? दहन के लिए, कंबस्चन के लिए। तो इसको हम किस नाम से जानते हैं दोस्तों? इसको हम बोलते हैं carburettor का फंक्शन। मींस ये carburettor का रोल होता है। तो ये कैसे काम करता है? तो दोस्तों जो भी छात्र मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम है, जिनने अभी भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, वो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को लाइक करें। तो दोस्तों आइए देखते हैं क्या वर्किंग है, कैसे काम करता है। तो ये आपके वर्किंग का डायग्राम है, कैसे वर्क करता है इसके बारे में आज मैं आपको कंप्लीटली समझाने वाला हूं। कि सबसे पहले जैसे कि आपको डायग्राम दिखाई दे रहा है, carburettor हमारा कैसे काम करता है इसमें आपको देखना है। एक हमारा फ्लोट चैम्बर है और फ्लोट चैम्बर में एक फ्लोट वाल्व होता है। फ्लोट चैम्बर है जिसके अंदर हमारा पेट्रोल भरा रहता है फ्लोट चैम्बर में, और इसमें एक फ्लोट वाल्व होता है। तो जो हमारा फ्यूल टैंक से पेट्रोल निकल के फ्यूल पंप के द्वारा इसमें आता है, किसमें, फ्लोट चैम्बर में, और इसको कंट्रोल करते हैं फ्लोट वाल्व से। मीन्स जब भी इसका लेवल कम हो जाता है तो पेट्रोल फ्यूल टैंक से आना स्टार्ट हो जाता है पंप के थ्रू, और जैसे लेवल बढ़ जाता है तो फ्लोट वाल्व हमारा अपवर्ड लिफ्ट करता है और इसके एंट्री को बंद कर देता है, फ्यूल आना बंद हो जाता है। तो ये फ्लोट वाल्व है, फ्लोट चैम्बर है जिसमें पेट्रोल भरा हुआ है। अब इसमें हम देखेंगे सबसे पहले एयर इन।
तो एयर इन जो कर रही है वो फिल्टरेट होते हुए एयर आती है। फिल्टर लगा हुआ है यहाँ पे carburettor में, जहां से हमारी सराउंडिंग की एयर ये फिल्टर से पास होगी, और इसके बाद लगा हुआ है चोक। तो दोस्तों जो चोक होता है, जो कि आप गाड़ियों में चोक को बहुत ज्यादा नाम सुनते हैं, चोक बाइक्स में हम अक्सर देखते हैं चोक। तो चोक इनिशियली हमारा किस कंडीशन में होता है, ओपन कंडीशन में होता है, जैसे कि आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा है। तो चोक जो है ये क्या करता है कि अक्सर हम चोक का यूज कब करते हैं, जब हमारा इंजन स्टार्ट नहीं होता है, व्हीकल्स स्टार्ट नहीं होती, हम किसका उपयोग करते हैं, चोक का यूज करते हैं। तो चोक से हम करते क्या है, तो अक्सर विंटर सीजन में हमारी व्हीकल्स स्टार्ट नहीं होती, इंजन स्टार्ट नहीं होता, हम चोक का यूज करते हैं। बाइक्स वगैरह में अक्सर आप लोग इसका उपयोग करते हो। तो चोक में गाड़ी को करना मतलब एयर पासिस को रिड्यूस करना, एयर की क्वांटिटी को कम कर देना। अभी जो पूरा खुला हुआ है, फ्रेश एयर आपकी फिल्टर होते हुए नीचे की ओर मूव होगी, मींस चोक के साइड से। लेकिन जैसे इसको आप टर्न कर दोगे तो एयर आपकी कम आएगी, कम एयर एंटर करेगी। तो मींस चोक क्या करता है, एयर की क्वांटिटी को रिड्यूस कर देता है और पेट्रोल सेम अमाउंट में जाता है, जिससे फ्यूल कंबस्चन फटाक से हो जाता है, जल्दी जल जाता है। तो ये रिड्यूस करता है। ओके, अब इसके बाद है वेंचुरी। तो इनिशियल carburettor की फंक्शनिंग वर्किंग कैसे होती है कि सबसे पहले हमारी फ्रेश एयर है वो हमारी फिल्टर होते हुए कहाँ पे carburettor के अंदर इन करती है, जिसके बाद जो वेंचुरी से पास होती है तो यहाँ पे क्रॉस सेक्शन एरिया आपका क्या हो रहा है, वेंचुरी में डिक्रीज हो रहा है। तो क्रॉस सेक्शन एरिया क्या होता है, घट रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे जो प्रेशर होता है वो रिड्यूस हो जाता है, प्रेशर आपका डिक्रीज होता है, कम हो जाता है। जैसे प्रेशर कम होता है तो क्या होता है कि जो हमारा फ्लोट चैम्बर में पेट्रोल है ये हमारा इस लाइन से निकल के यहाँ पे क्या होता है, बाहर पेट्रोल इंजेक्ट हो जाता है, बाहर पेट्रोल स्प्रे हो जाता है, क्योंकि प्रेशर रिड्यूस हो रहा है। ठीक है, तो जैसे ही पेट्रोल बाहर आता है और जो एयर टॉप से आ रही है उसका प्रेशर रिड्यूस हो रहा है और वेलोसिटी बढ़ रही, तो ये हमारा इसमें क्या होता है, मिक्स हो जाता है। और जैसे ही ये प्रॉपर अमाउंट में हमारा मिक्स हो जाएगा, मिक्स होने के बाद ये फाइनली हमारा थ्रोटल वाल्व से पास होके इंजन सिलेंडर के अंदर सक करता है। तो जो थ्रोटल वाल्व है, थ्रोटल वाल्व हमारा किससे, एक्सीलेटर की केबल से कनेक्टेड होता है। जब भी हम एक्सीलेटर बढ़ाते हैं, एक्सीलेटर को प्रेस करते हैं, यदि हम कार की बात करें, बाइक में एक्सीलेटर को बढ़ाते हैं तो थ्रोटल वाल्व है जो कि हमारा ओपन एंड क्लोज होता है। तो हम कब बढ़ाते हैं, जब हम बहुत तेज चलाना है, बहुत लोड में हम ले रहे हैं, तो हमारा थ्रोटल वाल्व ज्यादा खुल जाएगा, सीधा होगा, तो हमारा ज्यादा चार्ज है जो कि रिच चार्ज हमारा सिलेंडर के अंदर सक होगा। और नॉर्मल इंजन आपका इनिशियल कंडीशन में कि जिस पर कोई लोड नहीं है, न्यूट्रल पोजीशन में है, लेकिन इंजन स्टार्ट है, तो जो हमारा चार्ज है एयर फ्यूल का मिक्सचर वो हमारे थ्रोटल वाल्व के साइड से हल्का सा खुला रहता है, जिसके साइड से निकल के इंजन सिलेंडर में जाता है और फ्यूल जलता है।
लेकिन जब भी हम एक्सीलेटर को टर्न करते हैं तो जो थ्रोटल वाल्व है ये हमारा ओपन होता जाता है। जितना एक्सीलेटर बढ़ाएंगे खुलता जाएगा, उतना रिच पिक्चर हमारा सिलेंडर्स के अंदर सक करेगा। तो दोस्तों ये carburettor का फंक्शन होता है। तो थ्रोटल वाल्व एक्सीलेटर की केबल से कनेक्टेड होता है। जब हम एक्सीलेटर हाथ से बढ़ाते हैं बाइक का, ये ओपन होता है, और पैर से हम कार में दबाते हैं तो भी ओपन होता है। तो जो carburettor है इसके मेन कंपोनेंट्स में फ्लोट चैम्बर हो गया, चोक हो गया, बेंचरी हो गई, इसके बाद थ्रोटल वाल्व हो गया, स्ट्रेनर। स्ट्रेनर जो है वो एक आपकी क्या होती है, छन्नी होती है, जो कि हमारे फ्यूल को क्लीन करके भेजती है, कोई भी उसमें डस्ट पार्टिकल जो आगे लाइन को चोक ना कर दे, इसलिए स्ट्रेनर इसको क्या करता है, फिल्टर करता है। ओके, तो ये carburettor की फंक्शन होता है कि carburettor हमारा क्या करता है, एयर फ्यूल को मिक्स करता है। तो this is a simple diagram of carburettor. Okay दोस्तों, अब हम इसके टाइप्स देखेंगे, कितने टाइप्स के होते हैं carburettor. तो जो carburettor हैं, कार्बोरेटर्स में ओपन चोक टाइप carburettor होता है, जिसके अंदर हमारे जेंथ carburettor, सोलेक्स carburettor और कैरेक्टर carburettor आते हैं। ये तीन प्रकार के carburettor हैं जो कि ओपन चोक टाइप carburettor की कैटेगरी में आते हैं। और एक होता है कांस्टेंट वैक्यूम टाइप carburettor, जिसके अंदर हमारा आता है एस यू carburettor. तो दोस्तों ये दो एस यू carburettor, तो जो हमारे डिप्लोमा स्टूडेंट है उसमें जेंथ carburettor, सोलेक्स carburettor और अमल carburettor इनके सिलेबस में दिया हुआ है, जिसका वीडियो हम नेक्स्ट क्लास में आपको लेके आएंगे। इसके प्रकार पे सोलेक्स carburettor कैसे काम करता है, जेंथ कैसे काम करता है, जो कि नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, अब वीडियो को लाइक करें। Thank you.